नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों, अभी पांच स्टॉक मैं आपको बताऊंगा जो कि अभी मार्केट सिनेरियो में ये पांच स्टॉक के ऊपर आपको बिल्कुल फोकस रखना है। ये बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और इस स्टॉक में अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं बहुत आगे आने वाले दिनों में आपको लॉन्ग टर्म में बहुत बढ़िया सा बेनिफिट मिल सकता है। इसमें swingtrading करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया सा बेनिफिट मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम में मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। फ्रेंड्स, आपका जो भी फ्रेंड्स Stock Market में जुड़े हुए हैं, जो भी Stock Market में ट्रेडिंग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको भी ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए ताकि उनका पोर्टफोलियो में भी बढ़िया सा स्टॉक हो और Stock Market में जैसे पैनिक चल रहा है वो पैनिक में वो अपना स्टॉक को लॉस में सेल करके ना निकल जाए, ठीक है। तो इसलिए उनको साथ में भी जरूर शेयर कीजिए वीडियो, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दूं फ्रेंड्स, अभी Stock Market में जैसे मार्केट में काफ़ी सारा स्टॉक बहुत पैनिक में सेलिंग हो रहा है, ठीक है। बहुत सारे स्टॉक अभी 52 लो पे चल रहा है। अगर आपका पोर्टफोलियो में भी ऐसा कोई स्टॉक है, अगर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है उसको जरूर होल्ड करके रखिए। अगर फंडामेंटली वीक स्टॉक आपने लिया हुआ है इमीडिएटली वो स्टॉक में से स्विच हो जाइए अच्छा सा स्टॉक में, ठीक है। अभी जिस हिसाब से मार्केट में बहुत सारा बढ़िया बढ़िया स्टॉक है ऑफर पे मिल रहा है, वो अगर आप अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं तो मार्केट जैसे रिकवरी होगा वो सारे स्टॉक का आपको मतलब बढ़िया से टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आपने फंडामेंटली वीक स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रखे होंगे तो आपको फिर भारी नुकसान हो सकता है, ठीक है। और कैसे हम वो स्टॉक सिलेक्शन करते हैं उसके लिए मेरा चैनल पे यहाँ पे प्लेलिस्ट में आपको स्टॉक कैसे सिलेक्शन करते हैं उसका वीडियो भी मिल जाएगा, नहीं तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वो वीडियो जरूर देख लीजिए। फिर भी अगर आपको कुछ मुश्किल होता है या तो फिर आपको समझने के लिए कुछ भी प्रॉब्लम होता है, आप मेरे साथ में व्हाट्सअप में जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर यहाँ पे डिस्प्ले में दिख रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। अभी चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। फ्रेंड्स, अगर पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे, ये ज़्यादा मीडिया में चर्चा में नहीं आता, ये बहुत बड़ा multibagger स्टॉक है जो कि मिंडा इंडस्ट्री है। तो ये ऑटो कंपोनेंट्स बनाता है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो ये एक बहुत बढ़िया स्टॉक है। ये अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो अभी आपको होल्ड करके चलना चाहिए। अगर अभी आपने नहीं लिया है ये स्टॉक को, अभी मार्केट सिनेरियो में अभी लेके चल सकते हैं, ठीक है। देखिए मार्केट कितना बड़ा करेक्शन चल रहा है उसके बावजूद भी यहाँ पे पी देखिए 76 का पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है, क्योंकि ये क्वालिटी स्टॉक है। आपको समझना पड़ेगा ये स्टॉक है, पीडीलाइट है, ये सब क्वालिटी स्टॉक है। तो ये स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो में रहना चाहिए। डीमार्ट हुआ, ये सारे क्वालिटी स्टॉक है, ठीक है। ये सब बहुत सारा स्टॉक का लिस्ट है। यहाँ पे अगर देखते हैं, यहाँ पे 26,000 करोड़ का मार्केट कैप है। ये जो भी स्टॉक सिलेक्शन हुआ है फ्रेंड्स, ये सारे मिड कैप स्टॉक है, क्योंकि लार्ज कैप स्टॉक का तो मैं हमेशा आपको बताता हूँ, लेकिन मिड कैप स्टॉक का कभी बताया नहीं हूँ। ये जो 5 स्टॉक मैंने सिलेक्ट किया हूँ सारे मिड कैप स्टॉक है, सारे मार्केट लीडर है, सारे multibagger स्टॉक है। ये सब स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके चल सकते हैं, swingtrade के लिए भी लेके चल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे 26,000 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका डेट देखिए, लो डेट कंपनी है, 0.25% इसका डेट है और प्रमोटर प्लेजिंग जीरो है। प्रमोटर का होल्डिंग देखिए सेवेंटी सिक्सटी सेवन परसेंट इसका प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। स्टॉक यहाँ पे ट्रेडिंग हो रहा था 1260 पे, अभी स्टॉक अभी 935 पे चल रहा है।
एक बढ़िया सा कंपनी है, कोई भी हमें शक नहीं है स्टॉक में। इसी हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इतना बड़ा सा करेक्शन के बावजूद भी स्टॉक में यहाँ पे 53 परसेंटेज का सी यहाँ पे 10 साल में मिल रहा है। यहाँ पे कोई लॉस में भी नहीं है, पाँच साल में जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है यहाँ पे वो भी लॉस में नहीं है, तीन साल से भी जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है स्टॉक में वो भी लॉस में नहीं है, जो एक साल में भी इन्वेस्ट कर रहा है वो भी लॉस में नहीं है, सिक्सटी फाइव परसेंटेज का रिटर्न है। ये एक multibagger स्टॉक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एफ I का होल्डिंग जबरदस्त होल्डिंग है, नाइन पॉइंट नाइन परसेंटेज का होल्डिंग है, डी I के पास में थर्टीन परसेंटेज का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में नाइन पॉइंट फोर परसेंटेज का होल्डिंग है, ठीक है। ये स्टॉक में भी अगर आपने पोजीशन नहीं बनाया है तो ये स्टॉक में भी अच्छा सा करेक्शन पे मिल रहा है, जो कि हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। ये स्टॉक में देखिए अभी ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। अभी काफी दिन से स्टॉक जब मोमेंटम में था, मैं आपको बोल रहा था कि ये जो मोमेंटम वाला स्टॉक है ना उसको अवॉइड कीजिए, जब उसका प्राइस आएगा उस टाइम पे मैं बताऊंगा। अभी मैं बता रहा हूँ ये स्टॉक को अपना वॉच लिस्ट में जरूर रख लीजिए। और जो भी स्टॉक आप बाय करेंगे फ्रेंड्स या तो फिर जो भी स्टॉक आप सेल करेंगे, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाइंग और सेलिंग का, आपको जो भी करना है अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लेके आपको बाइंग करना है सेलिंग करना है, उस बेसिस पे आपको करना चाहिए, ठीक। अभी चलिए, तो ये तो पहला स्टॉक हुआ जो कि यहाँ पे देखिए हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को हमेशा यहाँ पे एक बार सपोर्ट किया था, उसके बाद में यहाँ पे अभी मौका दे रहा है, जो कि पिछला कुछ मतलब एक साल के बाद में फिर से ये मौका दे रहा है। तो इसी हिसाब से ये स्टॉक में आपको एंट्री ले लेना चाहिए अभी मेरे हिसाब से। अगर आज का दिन का अगर मार्केट में देखेंगे तो ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि नौ लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे four lakh seventy six thousand quantity यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि fifty one point four percentage का डिलीवरी है। तो एक बढ़िया सा क्वालिटी स्टॉक है, पहला स्टॉक है। दूसरा स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि दूसरा स्टॉक है आप सबको पता है, मैं बहुत बार इस स्टॉक का चर्चा किया हूँ। ये ज़्यादा मीडिया में इसीलिए नहीं आता है कि जब क्वालिटी स्टॉक होता है ना वहाँ पे कोई कुछ बोलता भी नहीं है। यहाँ पे बोलेंगे कि सपोर्ट टूट गया, ये टूट गया, लेकिन अभी यही मौका होता है। देखो अगर होता क्या है, अगर आप मोमेंटम ट्रेडिंग हो तो ट्रेडिंग करते हो तो यहाँ से आप एंट्री लेके कहीं पे भी आप बाई करके अच्छा सा पैसा मुनाफा कमा सकते हो, लेकिन वहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो वहाँ पे कैलकुलेटिव करना चाहिए। तो इस हिसाब से मैं हमेशा ऐसा रिस्क मतलब ऐसा मोमेंटम ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, मैं हमेशा swingtrading करता हूँ। स्टॉक जब वहाँ पे एक अच्छा सा वैल्यूएशन पे मिल जाता है उस टाइम पे बाइंग कर लेता हूँ, उसका ऑल टाइम हाई तक अगर होल्ड कर लेता हूँ, बढ़िया सा स्टॉक होता है और उसका प्रॉफिट वगैरह सब देख के अच्छे से स्टॉक में एंट्री ले लेता हूँ। वहाँ पे उसका ऑल टाइम हाई तक अगर हम बने रहते हैं फोर्टी फाइव परसेंटेज का गेन है। ये सब स्टॉक आपको इतना दिन नहीं लगेगा फ्रेंड्स, बिलीव मी। ये सब स्टॉक में इसका ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे इतना दिन नहीं लगेगा। बढ़िया सा स्टॉक है, क्वालिटी स्टॉक है। इसका फंडामेंटल एक बार जरूर देख लीजिए फ्रेंड्स। कोई भी स्टॉक बाय करेंगे ना दूसरे का कहना पे मत कीजिए। यहाँ पे सत्ताईस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, इसका पी देखिए ट्वेंटी फाइव पे अभी चल रहा है। आरओसी देखिए thirty nine point nine percentage का आरओसी है, प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। यहाँ पे ऑलमोस्ट लो डेट कंपनी है, zero point one four percentage का डेट है। और स्टॉक में देखिए कितना बढ़िया सा करेक्शन पे स्टॉक चल रहा है। इसका ऑल टाइम हाई है थ्री थाउजेंड ट्वेंटी, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है टू थाउजेंड पे। एक बढ़िया सा करेक्शन पे स्टॉक चल रहा है। केमिकल इंडस्ट्री है, मार्केट लीडर भी है।
तो यहाँ पे मुझे लगता है ये स्टॉक में आपको एंट्री लेना चाहिए, क्योंकि स्टॉक में एक बढ़िया सा करेक्शन हो चुका है। यहाँ पे 33 परसेंटेज का एक क्वालिटी स्टॉक में करेक्शन हो चुका है। तो इसमें आपको पोजीशन अगर बनाएंगे तो बढ़िया सा मुनाफा आएगा आने वाले टाइम पे। अगर आप इसका ट्रैक रिकॉर्ड भी देखेंगे ना, देखिए 10 साल में 63 परसेंटेज का रिटर्न दिया है, 5 साल में 80 परसेंटेज का रिटर्न दिया है और 3 साल में तो गजब का रिटर्न दिया है, 110 परसेंटेज का रिटर्न दिया है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक ओनली भाग रहा है, उसका फाइनेंशियली उसको सपोर्ट कर रहा है तभी तो स्टॉक प्राइस भाग रहा है। यहाँ पे देखिए अगर कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ भी देखेंगे, 5 साल में 65 परसेंटेज का सीएजीआर है, अगर 3 साल में देखेंगे तो 111 परसेंटेज का सीएजीआर है। तो फाइनेंशियली सपोर्ट भी करता है, तो इसी बेसिस पे स्टॉक भाग रहा है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं इसका प्रमोटर का होल्डिंग 45 परसेंटेज का है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो 8 परसेंटेज का, 8.8 परसेंटेज का एफआई के पास में होल्डिंग है और डीआई के पास में 10.7 परसेंटेज का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 34 परसेंटेज का होल्डिंग है। फ्रेंड्स ये क्वालिटी स्टॉक है, अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है तो इसको आप जरूर कंसिडर कर लीजिए। यहाँ पे देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आज के दिन में ये स्टॉक में 44 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि नौ लाख बारह हज़ार क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है और यहाँ पे four lakh six thousand quantity यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है। एक multibagger स्टॉक, इसको कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। मार्केट में ऐसा स्टॉक अगर टाइम ले मिल जाता है तो ये स्टॉक को आपका, आपका पोर्टफोलियो में लेना चाहिए। ये दूसरा स्टॉक है फ्रेंड्स। अभी थर्ड स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। तीसरा स्टॉक है ये एस्ट्रल लिमिटेड है। ये एक बहुत बड़ा प्योर multibagger स्टॉक है और ये एक बढ़िया सा वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है। देखिए स्टॉक में, ऐसा स्टॉक में अगर करेक्शन मिल जाए ना तो झोला भर के ले लेना चाहिए। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का आपको ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन परसेंटेज का ये करेक्शन पे मिल रहा है। देखिए ये स्टॉक पहले कभी करेक्शन नहीं हुआ है क्या? अरे बहुत बार हुआ है, क्यों नहीं हुआ है? यही तो टाइम होता है जब मार्केट गिरता है, मार्केट के साथ में ये सब क्वालिटी स्टॉक भी गिरते हैं। जब मार्केट रिकवरी होता है उस टाइम पे ये सारे quality stock all time high पे ट्रेडिंग होते हैं, ठीक है ना। तो मार्केट से पहले भी हमने देखा है कितना बार ये स्टॉक गिरा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे कितना परसेंटेज का करेक्शन आया है। देखिए यहाँ पे भी स्टॉक 28 परसेंटेज का करेक्शन इससे पहले भी आया है, ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन पे स्टॉक आया था। यहाँ पे देखिए 40 परसेंटेज का करेक्शन भी हुआ था यहाँ कोविड के टाइम पे। तो ये सब मार्केट लीडर है, इसमें हमें कभी भी पैनिक नहीं करना चाहिए। अगर आपका पोर्टफोलियो में है, अगर आप लॉस में है तो भी आप होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर हम इसका देखेंगे आज का दिन का डिलीवरी कितना परसेंटेज का उठाया गया है एस्ट्रल लिमिटेड में, एस्ट्रल पाइप में। यहाँ पे आज के दिन में स्टॉक तो पॉजिटिव में था, 1825 के पास में ट्रेडिंग हो रहा था। आज के दिन में स्टॉक में यहाँ पे 34 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 6 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, 2 लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है। बेहतरीन डिलीवरी इसको हम मान सकते हैं, ठीक है।
तो ऐसा है, अगर इसका हम ट्रैक रिकॉर्ड भी चेक करेंगे कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया है, स्टॉक एक थर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है जो कि मिड कैप स्टॉक है। स्टॉक का पी इतना बड़ा गिरावट के बावजूद भी यहाँ पे सेवेंटी के पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, क्योंकि भाई क्वालिटी स्टॉक है, क्वालिटी स्टॉक में हमेशा पी ज़्यादा रहता ही है। अभी जाके आप चेक कर लीजिए डी मार्ट का, डी मार्ट का भी पी हमेशा रहता है ज़्यादा, पिडिलाइट का भी ऐसे ही होता है। यहाँ पे देखिए आर ओ सी देखिए ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव है और प्रमोटर प्लेज भी देख लीजिए जीरो है और प्रमोटर का होल्डिंग fifty five point seven percentage का है और ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, zero point zero four percentage का डेट है, इतना ज़्यादा डेट नहीं है। और स्टॉक का ऑल टाइम हाई था यहाँ पे two thousand five hundred twenty five पे, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है अठारह सौ इक्कीस से, मतलब बढ़िया सा एक रेंज पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। ये स्टॉक में आपको अगर बनाएंगे तो मतलब बने रहेंगे तो बढ़िया सा फायदा मिलेगा। इतना बड़ा करेक्शन के बावजूद भी यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंटेज का गेन मिल रहा है दस साल में, सी ए जी आर का बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ पे पाँच साल में तो forty seven percentage C A G R का रिटर्न है और यहाँ पे तीन साल में तो फोर्टी परसेंटेज सी ए जी आर का रिटर्न है और यहाँ पे एक साल में ट्वेंटी परसेंट सी ए जी आर का रिटर्न है। अगर हम इसमें swingtrade भी करते हैं ना तो भी बढ़िया मुनाफा मिलेगा, क्योंकि हमें यहाँ पे रिस्क नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मिड कैप स्टॉक है, स्मॉल कैप नहीं है, तो यहाँ पे swingtrade में भी अच्छा सा मुनाफा हम कमा सकते हैं। फोर्थ स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, ये एक फोर्थ स्टॉक है जो कि काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन है मुझे, लेकिन पूरा विश्वास है स्टॉक में, मुझे कोई भी एक परसेंट का भी इसमें शौक नहीं है, ठीक है। इंडिया मार्ट है जो कि ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल है, तो यहाँ पे अगर आप बने रहेंगे तो हंड्रेड परसेंटेज का गेन है आपको। इसके लिए अगर दो साल भी लग जाए ना तो भी कोई बुरा नहीं है। हंड्रेड परसेंटेज का गेन आपको जब मिल रहा है, यहाँ पे एक साल क्या दो साल भी लग जाए तो भी कोई बुरा नहीं है, लेकिन अक्सर इतना टाइम लगेगा भी नहीं, क्योंकि ऐसा सब क्वालिटी स्टॉक ना ज़्यादा दिन तक नीचे नहीं रहता है, ठीक है। इंडिया मार्ट में भी आप देखेंगे तो यहाँ पे गजब का रिटर्न दिया था उस टाइम पे। देखिए एक साल में फोर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न बता रहा है ना, लेकिन स्टॉक जब यहाँ पे लिस्टिंग हुआ ना, लिस्टिंग होने के बाद में स्टॉक में देखिए यहाँ पे तो ग्यारह सौ रुपये से लेके स्टॉक कहाँ तक गया था, टेन थाउजेंड तक, नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड तक गया था। तो मतलब सोच रहे हैं ना कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया था। उसके बाद में स्टॉक में करेक्शन हुआ है, मार्केट सिनेरियो के हिसाब से स्टॉक में गिरावट देखने को मिला है। ये क्वालिटी स्टॉक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बने रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे प्रॉफिटेबल कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे वन फोर्टी सिक्स करोड़ का यहाँ पे यहाँ पे वन फोर्टी सिक्स करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था, उसके बाद में टू एटी सेवन करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उसके बाद में थ्री जीरो फोर करोड़ का प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट तो बढ़िया से ग्रोथ यहाँ पे नजर आ रहा है। अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, सेल्स भी बढ़िया से यहाँ पे ग्रोथ नजर आ रहा है। फोर नाइन्टी सेवन, उसके बाद में सिक्स ट्वेंटी फोर, उसके बाद में सिक्स सिक्सटी फाइव, उसके बाद में यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में सेवन ट्वेंटी नाइन करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट देख, जो सेल्स देखने को मिल रहा है। बढ़िया सा ये है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एफ आई के पास में जबरदस्त होल्डिंग है, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंटेज का एफ आई के पास में होल्डिंग है, डी आई के पास में फाइव पॉइंट थ्री परसेंटेज का होल्डिंग है, प्रमोटर के पास में forty nine point five percentage का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में एटीन परसेंटेज का होल्डिंग है। तो ऐसा स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में होता है ना तो आपको पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अगर इंडिया मार्ट का आज देखेंगे कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है स्टॉक में, आज स्टॉक टू परसेंटेज का करेक्शन पे था, जो कि स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे 52 वीक लो पे करीबन आ चुका है, क्योंकि यहाँ पे 4745 मतलब नियर अबाउट आ चुका है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे स्टॉक में 17 परसेंटेज का ओनली डिलीवरी उठाया गया है। इतना ज़्यादा डिलीवरी हम इसको नहीं मान सकते हैं, लेकिन बढ़िया सा स्टॉक है, बढ़िया सा वैल्यू पे ट्रेडिंग हो रहा है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आईटी स्टॉक है। आईटी स्टॉक में काफ़ी सारे फ्रेंड्स बोल रहे थे कौन सा स्टॉक को हम लेके चलें, भाई यहाँ पे मिड कैप स्टॉक है, ठीक है ना, जिस हिसाब से भागता भी है उस हिसाब से गिरता भी है, ये हमें बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर मेरे हिसाब से मैं बताऊंगा ये मिड कैप स्टॉक में आईटी स्टॉक ज़बरदस्त स्टॉक है। ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में तो होल्ड करना चाहिए, अगर आपको बाई करना है तो बाई कर लेना चाहिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। जब स्टॉक मोमेंटम में था 100 डे का ऊपर में भाग रहा था, तो उस टाइम पर अगर किसने भी एंट्री लिया होगा अभी वो अफसोस में होंगे कि देखिए कि स्टॉक में काफ़ी करेक्शन आ गया। मैं इसीलिए हमेशा बोलता हूँ, हमेशा आप 200 डे मूविंग एवरेज स्टैंडर्ड के हिसाब से आप फॉलो कीजिए, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप लॉन्ग टर्म में बढ़िया सा वेल्थ बना सकते हैं। यहाँ पे 30% करेक्शन पे अभी भी ये स्टॉक मिल रहा है, ठीक है, और क्वालिटी स्टॉक, ऐसा नहीं कि कुछ प्रॉब्लम है स्टॉक में। अगर आज के दिन में बात करेंगे यहाँ पे कोफोर्ज में आज के दिन में यहाँ पे टू परसेंटेज का पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है और यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि four lakh seventy nine thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, वन लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि ट्वेंटी वन परसेंटेज का डिलीवरी है। ये क्वालिटी स्टॉक है, इसमें कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अगर इसका फंडामेंटल की भी बात करें, यहाँ पे छब्बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, इसका पी अभी फोर्टी फाइव पे चल रहा है, आर ओ सी ट्वेंटी फाइव का आर ओ सी है और प्रमोटर का होल्डिंग फिफ्टी परसेंट है। और यहाँ पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा था six thousand one hundred thirty five पे, स्टॉक अभी चल रहा है फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड पे और लो डेट कंपनी है, zero point two hundred percentage का डेट है, लो डेट कंपनी है। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से ये स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में होना चाहिए। ये फिफ्थ स्टॉक है। पांच स्टॉक के बारे में हमने डिस्कशन किया फ्रेंड्स, जो कि पहला स्टॉक था minda industries, दूसरा स्टॉक था यहाँ पे दीपक नाइट्रेट, तीसरा स्टॉक था Astral polytechnic, sorry Astral pipe, चौथा स्टॉक था यहाँ पे इंडिया मार्ट और फोर्थ स्टॉक था कोफोर्ज। तो ये पांच स्टॉक को आप थोड़ा सा खुद का स्टडी कर लीजिए, उसी हिसाब से आप अपना पोर्टफोलियो में इसको कंसिडर करके चल सकते हैं, बढ़िया सा गेन आपको मिल सकता है। लेकिन कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेंगे आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपका पोर्टफोलियो में कोई एक स्टॉक, स्टॉक में गलत स्टॉक में आपका एंट्री है तो अभी इमीडिएट ऐसा टाइम है, ये टाइम पे आपको इमीडिएटली आपको पोर्टफोलियो को जरूर रिस्ट्रक्चर करना चाहिए, क्योंकि बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक है आपको मार्केट में ऐसा मिल रहा है जो कि आपको एक साल दो साल में हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दे सकता है। तो इसलिए अगर गलत स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में है, फंडामेंटल वीक स्टॉक है, इमीडिएटली स्विच कर जाइए फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में पर्सनली व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट एक वीडियो में।